क्या आप भी चाँद पर जाने का सपना देखते हैं? क्यों ना देखें, आज तो यह सपना हर किसी का है। तो फिर आपको चाँद तक जाने की ज़रूरत नहीं है। भारत का ही एक गांव जिसे चाँद की धरती कहा जाता है, बस वहां तक पहुंच जाइए। यहाँ धरती पर ही चांद उतर आता है। चौंक गए ना, धरती पर चांद? जी हाँ, बिल्कुल धरती पर चांद, इसीलिए इसे चांद की धरती कहा जाता है। The earth of moon. यह गांव है भारत के Leh Laddakh में। आप बस वहां पहुंच जाइए, आपको चांद की धरती में पहुंच जाने का एहसास हो जाएगा और विलक्षण दिव्य परिदृश्य भी दिखाई दे, जहां चांद की मन मोह लेने वाली रोशनी में आप नहा उठेंगे। इस गांव का नाम क्या है? इस गांव का नाम है लामायुरु। चांद की धरती कहा जाने वाला यह गांव लामायुरु लेह से 127 किलोमीटर दूर बसा है। इस गांव में पहुंचने पर आपको एहसास होगा कि यहाँ दूर दूर तक वीरानी जमीन, बर्फ से ढके पहाड़ और नदियां और कुछ लामा, बस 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 इतना ही। समुद्र से 3510 मीटर ऊंचे और माइनस चालीस डिग्री तापमान होने के बावजूद भी यहाँ घूमने का सपना हर सैलानी का होता है। दरअसल पूर्णिमा की रात को यहाँ की जमीन चांद की तरह चमकने लगती है, इसलिए यह जगह मून स्केप कही जाती है। यहाँ पर लामायुरु मोनेस्ट्री है, जिसे देखने के लिए दुनिया भर से सैलानी आते हैं। इस मोनेस्ट्री को 11वीं शताब्दी में महासिद्धाचार्य नारोपा ने खोजा था। ये मोनेस्ट्री 5 इमारतों में पहाड़ों पर बनी है, जिसे देखना अद्भुत अनुभव होता है। कैसे पहुँचे लामायुरु गांव? इस छोटे से गांव तक पहुंचने के लिए लेह से आसानी से बस मिल जाएगी। ये बस रोज़ सुबह 10 बजे और दोपहर में 12 बजे लामायुरु के लिए निकलती है। वहीं अगर आप यहाँ जाने का प्लान बना रहे हैं तो आप पूर्णिमा की रात को जा सकते हैं, क्योंकि चांद की रोशनी पूर्णिमा की रात को इस धरती पर पड़ती है, जिसके कारण ये मिट्टी चांद जैसी चमकती है और देखने पर ये बिल्कुल चांद की ज़मीन की तरह दिखती है। इसके अलावा इस लामायुरु गांव में एक मठ भी है जो आकर्षण का केंद्र है। इसे भी देखने यहाँ लोग दुनिया भर से पहुँचते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इस जगह पर पहले एक झील थी, लेकिन फिर बाद में ये सूख गई। लेकिन यहाँ की खासियत ये है कि ये झील तो सूख गई, लेकिन यहाँ की मिट्टी जो कि पीली और सफ़ेद रंग की दिखती है, साथ ही ये मिट्टी बिल्कुल चांद की ज़मीन की तरह दिखती है, जिसे देखने के लिए लोग यहाँ दूर दराज से पहुँचते हैं। वैसे तो इस जगह को दिन में भी देखने का अपना मज़ा है, पर इसे रात को देखने का अपना अलग ही आनंद है। पूरे लद्दाख में सबसे बड़े मठों में से एक होने के अलावा यह तिब्बती Baudh math इस क्षेत्र का सबसे पुराना गोम्पा भी है और इसे स्वतंत्रता का स्थान थारपा लिंग के रूप में जाना जाता है। बौद्ध संप्रदाय के लाल संप्रदाय से संबंधित भिक्षु इस मठ में रहते हैं और ध्यान करते हैं और 300 से अधिक अन्य भिक्षु भी मठ के प्रशासन के तहत संबद्ध है। Lamayuru math न केवल अपने आध्यात्मिक और ऐतिहासिक महत्व के कारण बल्कि अपनी अविश्वसनीय प्राकृतिक सुंदरता के कारण भी लद्दाख में एक प्रमुख पर्यटक आकर्षण है। Gurudwara Patthar Sahib सबसे पवित्र पूजनीय स्थान जहां माना जाता है कि सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव जी ने एक राक्षस पर विजय प्राप्त की थी। किंवदंती है कि एक बार गुरु नानक जी इस स्थान पर ध्यान कर रहे थे और एक राक्षस ने उनकी प्रार्थना में बाधा डालने के लिए एक बड़ी चट्टान फेंक दी थी, लेकिन चट्टान नरम मोम में बदल गई जो उन्हें नुकसान पहुंचाने में विफल रही। यह देखकर राक्षस ने अपने काम और गुरु के लिए प्रायश्चित करने को कहा। नानक जी ने उसे माफ कर दिया। गुरु नानक देव के शरीर की छाप और राक्षस के पद चिन्ह वाला शिला Gurudwara Patthar Sahib में प्रदर्शित है। यद्यपि यह क्षेत्र प्रमुख रूप से बौद्ध धर्म के लिए जाना जाता है, लेकिन जो भी व्यक्ति इस स्थान पर आता है वह Gurudwara Patthar Sahib की समान रूप से पूजा करता है। इसका रखरखाव भारतीय सेना द्वारा किया जाता है। अब जब भी चांद के देश जाने का मन हो तो Leh Laddakh के लामायुरु गांव जरूर पहुंच जाइए और वहां देखिए Chand ki Dharti को। कैसा लगा आज का वीडियो? यदि पसंद आया हो तो please like, share, subscribe, comment. जय हिंद, वंदे मातरम, जय सनातन।